उत्तर प्रदेश के कुशी नगर जिले के डुदही रेल्वे स्टीशन के पास बहपुर्वा रेल्वे क्रासिंग पर 26 अप्रेल को ही दुरघटना में अपने कलीची को टुकड़े को कुछ के पीडित कुदरत की मार के बाद अब सिस्टम की मार छेलने को नवर्ष है ट्रेन की चपेट में स्कूली बसके आने से मरे तीरा मासूम के परिजनों की आशू पोचने के लिए प्रदेश सरकार और रेल्वे प्रसासन ने दो दो लाख रुपए का चेक तु दिया लेकिन करमचारियों की लापरवाही और पैंक की मनमानी से पीडितों के खाते में धन नहीं जमा हो पा रहा है इस्तिती ये है कि जेल्वे द्वारा दिये गए चेक को बैंक वाले चमा नहीं कर रहें तो तहसील प्रसासन द्वारा दिये गए कई चेक अब्जेक्शन लगकर वापस आ जा रहे हैं यही नहीं चेक क्लियर ना होने की बावजूद थी क्लिरेंस के नाम पर पीडितों के खाते से रकम अलग से कर जा रही है लोगों ने आटीजियेस के जरिये धन्दासी खातों में अंतरित करने की मांग की है 26 अप्रेल की सुभा थावे से गोरग पुचा रही पैसेंजर ट्रेन की चपेट में स्कूली बस की आ जाने से 13 मासूमों की माथ हो गई हाथ से की सिकार 13 मासूमों की आठ परिवार पूर रेल विभाग तथा जीला प्रसासन ने 2-2 लाग की हिसाब से घटना की दिन ही चेक उपलप्त करा दिया था आनन्फानन में दिये गए चेकों में गरबढ़िया हो गई जिससे प्यूड़तों को गलती दुरुस करने के लिए कई बार तहसील की चकर तक काटने पड़े लेकिन बात यहीं तक सीमित नहीं रही अपने दो बोईटों को खोने वाले व्यक्ती ने जब तहसील दार द्वारा दिये गए चेक को बैंक में जमा किया तो आउट ओफ रेंज की टुपणी के साथ वापस आ गया दो बच्चों मेराच और मुस्कान को खोने वाले मोन दीन को भी रेलवे से मिला चेक पेंडिंग ही है एक-एक बेटे खोने वाले चहीर और नजीर को तो अपना चेक तुरुस्त कराने रेलवे भाग के आफिस बनारस तक जाना पड़ा लेकिन रुपए अभी भी खाते तक नहीं आ सका है इन पीडित परिवारों का चेक भुतान के लिए पेंकों का चक्कर लगाना उनके दुखों पर भारी पड़ रहा है पटोना से यहां तो यह मनेर साथ बोले का ऐसा है चेक हम रिसीव नहीं करेंगा आप डबे में डाल दिए यह चेक क्लियर नहीं हो पाएगा लेकिन फिर भी आप अपने संतुष्टी के लिए डाल दिए हम लोग डाल दिये लेकिन उस चेक का भी कोई आता पता नहीं लगा है कि उस चेक कब तक आएगा चे नहीं आए भी करेंक दो रहा हिला हो वालिग की जा रही है और कूछ पर्सासाशन की जम उसी नगर से जनमत नियूस के लिए अजीज सिंग की रिपोर्ट झाल झाल झाल